हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में हम बनाएंगे आलू के पराठे। लेकिन आज के जो आलू पराठे बनाने का तरीका है ये कुछ अलग है। हम आटा को गूंधेंगे भी नहीं और बेलेंगे भी नहीं। तो चलिए देखते हैं ये पराठे कैसे बनती है। तो आलू पराठे के लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है आलू। तो हमने आलू को बॉईल कर लिया है। तो अभी हम आलू के छिलके को उतार के इसे हम एक ग्रेटर के मदद से ग्रेट कर लेंगे। हम इस बॉयल आलू को ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर रहे हैं क्योंकि हमें इसमें किसी तरह का लम्स नहीं रहने देना है। तो चलिए पहले इसे ग्रेट कर लेते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे जो आलू थे वो ग्रेट हो चुके हैं। अभी हम इसमें कुछ इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे बारीक कुटी हुई प्याज का ऐड किया है। हमने यहाँ पे धनिया के पत्ते और करी लीव्स को बारीक चॉप करके ऐड कर दिया है। तो आप इसमें तीखा के लिए आप हरी मिर्च का भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे चिली फ्लेक्स का ऐड किया है। तो अभी हम इसमें नमक का ऐड कर लेंगे। इस पर मैं चुटकी भर हल्दी का भी यूज़ कर रही हूँ। ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो आप स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन हल्दी के यूज़ से जो पराठे का कलर है ये काफ़ी इन्हेंस होगा और देखने में अच्छी लगेगी। तो चलिए अभी हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। इसी के साथ मेरा आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी वीडियोस थोड़ी भी हेल्पफुल लगती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि मैं अपने चैनल में इसी तरह के यूज़फुल कंटेंट लाती रहती हूँ। तो हमारे जो आलू थे वो रेडी हो चुके थे। अभी मैंने यहाँ पे करीब एक कप आटे का ऐड किया है, आप चाहें तो मैदे का भी ऐड कर सकते हैं। तो अभी हम इसमें पानी का ऐड कर देंगे और सारे मिश्रण को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आपको पानी का ऐड धीरे धीरे करना है, एक ही बार में बहुत सारा पानी अगर ऐड कर दोगे तो आपके जो ये बैटर है ये ख़राब हो सकती है, तो इसीलिए आपको पानी धीरे धीरे करके ऐड करना है। आप अगर इसमें और भी किसी तरह का स्पाइसेस ऐड करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। मैंने इसे सिंपल ही रखा है क्योंकि मुझे सिंपल ही ज़्यादा पसंद है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे जो बैटर है ये रेडी हो चुका है। तो चलिए अभी हम एक पैन को हल्का गर्म कर लेंगे। अभी हमें इसके लिए नॉन स्टिक पैन होता है तो ज़्यादा बेहतर होता है। फिर भी अगर आपके पास नॉन स्टिक का पैन ना हो तो आप इसे लोहे के कढ़ाई वगैरह में भी बना सकते हैं, लेकिन इससे पहले आपको थोड़ा ऑयल छिड़क के एक कपड़ा से पोंछ लेना है। तब क्या होता है ना, ये लोहे का जो कढ़ाई है वो भी नॉन स्टिक जैसे बन जाती है।
तो ये देखिए, अभी हम इसे पलट देंगे। तो हम तो आलू के पराठे बना रहे हैं, तो ये तो बिना ऑयल या बटर से बनेगी ही नहीं। तो आपको ऑयल, घी, बटर जो भी पसंद है आप इसमें ऐड कर दें। तो आपको इस तरह से ऑयल या घी लगा के अच्छी तरह से दोनों तरफ से सेक लेना है। ये जो पराठे हैं ये बहुत ही इजीली और बहुत ही टेस्टी बनती है और आपको बहुत पाँच मिनट में ही बना के भी रेडी कर देती है। अगर आपको आलू के पराठे वगैरह खाने का मन हो तो आपके पास समय कम हो तो आप इस तरह बहुत ही इजीली बना के खा सकते हैं। तो इसी तरह मैंने सारे पराठे को बना लिया है। अभी आप देख ही सकते हैं ये कितनी सॉफ्ट और मुलायम बनी है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और क्या आपने कभी इस तरह से आलू के पराठे बनाए हैं घर पे?